मैं अनीता शर्मा स्वागत करती हूँ आपका अपने चैनल में। आज मैं बताने वाली हूँ कि ये खूबसूरत सा thalposh कैसे बनाते हैं। तो आइए स्टार्ट करते हैं।
हमने ये one point seven five M M का krosia लिया है। आइए स्टार्ट करते हैं। ये धागा पकड़ेंगे हम इस तरह से और उंगलियों पे घुमाएंगे और इस तरह से पीछे की तरफ ले जाएंगे। अब हम ये krosia लेंगे, नीचे से निकालेंगे, पीछे वाले धागे को हम आगे कर लेंगे इस तरह से। अब हम इसमें लॉक कर देंगे इसको इस तरह से, ये हमारी मैजिक रिंग बन जाएगी। अब दो की चैन, एक दो, दो की चैन बनाई, धागा घुमाया, रिंग में krosia डालेंगे, धागा घुमाएंगे, वापस लेंगे और दो में से निकालेंगे और फिर दो में से निकालेंगे। अब एक की चैन बनाएंगे हम, धागा घुमाएंगे, रिंग में से डबल krosia बनाएंगे, दो में से निकालेंगे और दो में से निकालेंगे, फिर एक की चैन। इसी तरह से हम दो डबल krosia बना दिए, नौ और बनाएंगे और बीच में एक की चैन। टोटल हम ग्यारह डबल krosia बनाएंगे और इसी तरह से अपना राउंड कंप्लीट करेंगे। ये राउंड हमारा कंप्लीट हो गया है। अब जो हमने तीन की चेन बनाई थी इसी के ऊपर हम सिंगल krosia से लॉक करेंगे इस तरह से। दो हो गए। अब हम धागे का कलर चेंज करेंगे, दूसरे कलर का धागा लेंगे। पहले से नोट बना के तैयार की हमने और ये krosia के ऊपर ले ली। अब इन दोनों में से हम इस तरह से निकाल देंगे और इसको खींच देंगे। अब ये वाइट वाले धागे को हम यहीं छोड़ देंगे, ना हमें ये कट करना है और ना साथ लेके चलना है। तो अब एक ही चैन बनाई हमने और धागा घुमाया। अभी फर्स्ट वाली जाली में जहाँ हमने ये चैन बनाई है उसी में हमें पफ बनाना है। तो ये धागा घुमाया और फर्स्ट वाली जाली में हम इस तरह से पफ बनाएंगे। एक, दो, और इसको हम इस तरह से उंगली से दबा के रखेंगे ताकि ये पफ हमारा छोटा बड़ा ना हो। तीन, चार, पाँच, छः, छः में से हम एक साथ निकाल देंगे इस तरह से ये दो आ गए हमारे krosia पे, दोनों में से हम एक साथ निकाल देंगे। अब हम दो की चैन बनाएंगे, एक दो, धागा घुमाया और आगे वाली जाली में हम पफ बनाएंगे। एक दो तीन चार पाँच छः, छः में से हम एक साथ निकाल देंगे। ये दो बचे, दो में से हम एक साथ निकाल देंगे। दो की चेन, एक दो। अब हम इस तरह से हर जाली में पफ बनाएंगे और बीच में दो की चेन। इसी तरह से हम अपना राउंड कंप्लीट करेंगे। हम जाली में एक सिंगल krosia करेंगे, तो इस धागे को हटा देंगे और ये वाला ले लेंगे। इस फर्स्ट वाली जाली में एक की चैन बनाएंगे और यहाँ से इसी जाली में हम पफ बनाएंगे पहली वाली जाली में। एक दो तीन चार पाँच छः, एक साथ निकाल देंगे, दो में से एक साथ। अब हम एक की चैन और दूसरा पफ भी हम इसी जाली में बनाएंगे। एक दो तीन चार पाँच छः, छः में से हम एक साथ निकालेंगे, दो रहेंगे, दो में से हम एक साथ। अब हमें इधर जाने के लिए दो की चैन बनाएंगे, एक दो, दो की चैन बनाई और अगली जाली में हम दो पफ बनाएंगे इसी तरह से और बीच में एक की चैन। इसी तरह से हमें हर जाली में दो दो पफ बना के अपना राउंड कंप्लीट करना है। ये राउंड हमारा कंप्लीट हो गया है। अब हम इसको लॉक करेंगे। लॉक करने के लिए हमने दूसरा धागा ले लिया है और स्टार्टिंग वाले पफ के ऊपर हम लॉक करेंगे सिंगल krosia के साथ इस तरह से। अब हम अगला सिंगल krosia इस पहली जाली में करेंगे।
इस तरह से। अब इसको थोड़ा ऐसे खींचेंगे, धागा घुमाएंगे और इसी पहली जाली में हम पफ बनाएंगे। एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः। छः में से हम एक साथ निकालेंगे। अब हम दो की चैन बनाएंगे। एक, दो, दो की चैन बनाई, धागा घुमाया और अगली जाली में हम पफ बनाएंगे। एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः। छः में से एक साथ निकालेंगे, ये दो हो गए। दो में से हम एक साथ निकालेंगे और इधर जाने के लिए दो की चैन, एक, दो। इसी तरह से हम हर पफ, हर जाली में एक पफ बनाएंगे और दो की चैन। इसी तरह से हम अपना राउंड कंप्लीट करेंगे। ये राउंड बन के हमारा कंप्लीट हो गया है। ये जो स्टार्टिंग का पफ है इसके ऊपर हम स्लिप स्टिच के साथ लॉक करेंगे इस तरह से। अब एक आगे वाली जाली है जो, इसमें हम सिंगल krosia करेंगे और ये दूसरा धागा ले लिया है हमने। हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। अब हम दो की चैन बनाएंगे, एक, दो। इस तरह से धागा बढ़ाएंगे, धागा घुमाएंगे और इसी जाली में हम पफ बनाएंगे। एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः। छः में से हम एक साथ निकाल देंगे, ये दो बचेंगे, दोनों में से एक साथ। अब हम एक की चैन बनाएंगे, धागा घुमाएंगे और दूसरा पफ भी हम इसी जाली में बनाएंगे। एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः। एक साथ निकालेंगे, दोनों में से एक साथ निकालेंगे। अब हम आगे जाने के लिए दो की चैन बनाएंगे। एक, दो, दो की चैन बनाई, धागा घुमाया, अगली जाली में हम दो पफ बनाएंगे। एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः। छः में से हम एक साथ निकालेंगे, दो में से एक साथ और एक की चैन। अब दूसरा पफ भी हम इसी जाली में बनाएंगे और इस तरह से हम हर जाली में दो पफ बनाएंगे, बीच में एक की चैन और आगे जाने के लिए दो की चैन। इसी तरह से हम अपना राउंड कंप्लीट करेंगे। ये राउंड हमारा कंप्लीट हो गया है और हमने ये स्टार्टिंग वाले पफ में स्लिप स्टिच के साथ लॉक कर दिया है। अब ये रेड धागा लेंगे हम और इस फर्स्ट जाली में सिंगल krosia करेंगे, एक की चैन, धागा बड़ा कर लिया हमने और इसी जाली में हम पफ बनाएंगे। एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः। छः में से एक साथ निकाल देंगे, एक की चैन, आगे वाली जाली में एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः। छः में से एक साथ, दो रह गए, दोनों में से एक साथ एक की चेन। अब आगे वाली जाली में एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः। छः में से एक साथ दो, दो में से एक साथ एक की चेन। इसी तरह से हमें हर जाली में एक पफ बनाना है और एक की चेन। इसी तरह से हम अपना राउंड कंप्लीट करेंगे।
ये राउंड हमारा कंप्लीट हो गया है। अब हम लॉक करेंगे। ये जो स्टार्टिंग वाला पफ है इसके ऊपर हम स्लिप स्टिच करेंगे। अब ये जो जाली है, पहली वाली जाली, इसके बीच में भी हम सिंगल krosia करेंगे और धागा बदल देंगे। इस तरह से एक की चेन बना लेंगे, धागा घुमाएंगे और इसी में हम पफ बनाएंगे। एक, दो, तीन, चार,
पाँच, छः। छः में से हम एक साथ निकाल देंगे, दो बचेंगे, दो में से हम एक साथ निकालेंगे और एक की चेन बनाएंगे। अब हम अगली जाली में पफ बनाएंगे। धागा घुमाया, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः। छः में से हम एक साथ निकाल दिया, एक की चेन। इसी तरह से हम हर पफ के बीच में एक पफ बनाते जाएंगे और एक की चेन। इसी तरह से हम अपना राउंड कंप्लीट करेंगे। ये राउंड हमारा कंप्लीट हो गया है। अब हम इसको लॉक करेंगे। लॉक करने के लिए स्टार्टिंग वाला जो पफ है पहला, इसी के ऊपर हम लॉक करेंगे इसको स्लिप स्टिच के साथ। और ये जो जाली है इसमें हम सिंगल krosia के साथ एक सिंगल krosia करेंगे, एक की चेन बनाएंगे, धागा घुमाएंगे और इसी जाली में हम पफ बनाएंगे। एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः। छः में से हम एक साथ निकाल देंगे, दो रहे, दो में से एक साथ, एक की चैन। और दूसरा पफ भी हम इसी जाली में बनाएंगे। एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः। छः में से एक साथ, दो में से एक साथ। अब आगे जाने के लिए हम दो की चैन बनाएंगे, एक, दो, धागा घुमाया, अगली जाली में हम पफ बनाएंगे, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः। छः में से एक साथ निकालेंगे, दो में से एक साथ, दो की चैन, एक, दो, और अगले वाले में हम दो पफ बनाएंगे। हमें एक जाली में दो पफ बनाने हैं और एक में एक, दो, एक, दो, एक। अब जो दो वाले पफ हैं उनके बीच में हम एक की चैन रखेंगे और आगे जाने के लिए दो की चैन। इसी तरह से हम अपना राउंड कंप्लीट करेंगे। ये राउंड हमारा कंप्लीट हो गया है। अब हम जो स्टार्टिंग वाला पफ है इसके ऊपर हम लॉक करेंगे इसको इस तरह से स्लिप स्टिच के साथ। अब हम दूसरा धागा ले लेंगे और ये जो हमारी जाली है, पहली जाली में हम एक सिंगल krosia करेंगे इस तरह से।
एक की चेन बनाएंगे, इस तरह से बड़ा करेंगे हल्का सा, और इसी जाली में हम पफ बनाएंगे। एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, एक साथ निकालेंगे, दो रह गए, दोनों में से एक साथ। आगे जाने के लिए दो की चेन, एक, दो, अगली जाली में पफ बनाएंगे, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, छः में से एक साथ, दो में से एक साथ। आगे जाने के लिए दो की चेन, एक, दो। इस तरह से हम हर जाली में एक पफ बनाएंगे और बीच में दो की चेन। इसी तरह से हम अपना राउंड कंप्लीट करेंगे। ये राउंड हमारा कंप्लीट हो गया है। एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ, नौ रो बन के हमारी तैयार हो गई हैं और हम दसवीं रो में काम करेंगे। अब हम इसको लॉक करेंगे। लॉक करने के लिए जो स्टार्टिंग वाला पफ है इसी के ऊपर हम स्लिप स्टिच के साथ लॉक करेंगे। अब हम ये जो फर्स्ट जाली है इसमें हम एक सिंगल krosia करेंगे, एक की चेन बनाएंगे और इस तरह से बढ़ाएंगे इसे। अब हमने एक की चेन बनाई और थोड़ा सा धागा खींचा। अब हम धागा घुमाएंगे और पहली जाली में ही हम पफ बनाएंगे। एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, और छः में से हम एक साथ निकाल देंगे। अब एक की चेन बनाएंगे और दूसरा पफ भी हम इसी जाली में बनाएंगे। एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, एक साथ निकालेंगे, दो बचे, दोनों में से हम एक साथ निकाल देंगे। अब हम इधर जाने के लिए एक की चेन बनाएंगे और आगे वाले में हम एक पफ बनाएंगे।
एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, एक साथ निकाल देंगे, दो रहेंगे दोनों में से एक साथ, एक की चेन। हमें एक जाली में दो पफ बनाने हैं और एक जाली में एक, दो एक दो एक और बीच में एक की चेन और आगे जाने के लिए भी एक की चेन बनाएंगे। इसी तरह से हम अपना राउंड कंप्लीट करेंगे। ये राउंड हमारा कंप्लीट हो गया है। हमने इसको यहाँ तक बताया था आपको। उसके बाद हमने एक रो और बना ली है, हर जाली में एक पफ और एक की चेन। इसके बाद हमने ये लॉक कर दिया है और अब हम ये धागा कट कर देंगे। ये स्लिप स्टिच के साथ लॉक कर दिया था हमने। अब इसे हम धागे को कट कर देंगे यहाँ से इस तरह से। अब ये धागा लेंगे हम रेड वाला और इस पहले जो स्टार्टिंग वाला पफ है हम इसी में इसको krosia डालेंगे और रेड वाले धागे को हम इस तरह से ले लेंगे। एक चेन बनाएंगे और थोड़ा सा बढ़ाएंगे इसको धागे को और यही हम पफ बनाएंगे। एक, दो, तीन, चार। ये हमने चार बार धागा घुमाया है। अब अगली जाली में हम चार बार धागा घुमाएंगे और इसे krosia पे रखेंगे। एक, दो, तीन, चार, चार बार घुमा दिया। अब इन दोनों में से हम एक साथ निकाल देंगे इस तरह से। इसमें से निकाल दिया, एक की चेन बनाई। अब ये धागा बड़ा किया, धागा घुमाया और यहीं से हम बनाएंगे पफ। एक, दो, तीन और ये चार, चार का बनाया। इस तरह से निकालेंगे इसमें से एक, दो, तीन, तीन की चेन बनाई इसके ऊपर और ये जो इसके बीच में हम सिंगल krosia के साथ इसे लॉक कर देंगे इस तरह से। अब हम तीन की दो की चेन बनाएंगे, एक दो, दो की चेन बनाई, धागा घुमाया और अगले पफ, अब अगली जाली में हम इसी तरह से बनाएंगे, एक दो तीन चार। अब चार आगे वाली में बनाएंगे हम, एक दो तीन चार, इनमें से एक साथ निकाल देंगे इस तरह से, एक की चेन। अगला पफ बनाएंगे इसी के ऊपर, एक दो तीन चार, एक साथ निकालेंगे, इसमें से निकाल देंगे। अब एक दो तीन और यहाँ पफ के बीच में सिंगल krosia के साथ लॉक कर देंगे हम। अब दो की चेन बनाएंगे, एक दो, और फिर हम यहाँ अगले में बनाएंगे इस तरह से, जैसे हमने ये बनाया है इसी तरह से हम अपना राउंड कंप्लीट करेंगे।
ये रो बन के हमारी तैयार हो गई है और बहुत ही सुंदर और प्यारा thalposh लग रहा है। उम्मीद करती हूँ कि मेरे समझाने का तरीका आपकी समझ में आ गया होगा। ऐसी और वीडियो देखने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को शेयर लाइक ज़रूर करें। Thank you.